ये मैंने एक छोटा पुराना लोअर लिया है जिससे हम बहुत ही सुंदर गर्म socks बनाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Art में। तो दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। आपको लास्ट तक बहुत ही अच्छे तरीके से socks की cutting एंड stitching बताऊंगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो हमारे पास में लोअर है इसका जो ऊपर का इलास्टिक है इसको हम अलग कर लेंगे। इस तरीके से हमें cutting कर कर इसको अलग करना है। फिर हमें क्या करना है, इसके अंदर से हमें जो ये सिलाई की हुई है इसको अलग कर लेंगे। इसको हमें काट के ऐसे cutting करनी है। तो इसके मैंने दो पार्ट है वो कट कर लिए हैं। <clears throat> ये देखो इस तरीके से। अब हम इसको फोल्ड करेंगे। देखो कैसे हमें फोल्ड कर कर इसकी cutting और stitching करनी है। यहाँ से हम नाप लेते हैं, इसकी लंबाई है बारह, यहाँ पे हम छः इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ पे हमने छः इंच पे इसके ऊपर निशान लगा लिया है अच्छे से। अब हमें क्या करना है, देखो सेम इसी तरीके से इसके ऊपर भी हम छः इंच पे निशान लगाएंगे। छः इंच पे निशान लगाने के बाद में हमें यहाँ तक सिलाई करनी है। जहाँ तक हमने छः इंच पे निशान लगाया है वहीं तक फ्रेंड्स हम इस दोनों को सिल कर तैयार करेंगे। देखो एक तो मैंने यहाँ तक सिल लिया है, इसी तरीके से हमें दूसरे पैर का भी ऐसे ही सिल कर तैयार करना है। तो दोस्तों, अगर आपके पास में भी इस तरीके से पुराना लोअर पड़ा है जो कोई भी काम में नहीं आ रहा है, या तो फिर छोटा हो गया है, या फिर सिलाई ख़राब हो गई है, या फिर फट गया है, तो उसको हम यूज़ कर कर बहुत ही सुंदर गर्म socks बना सकते हैं बिल्कुल ही ईज़िली तरीके से। क्योंकि फ्रेंड्स अभी सर्दी का मौसम चल रहा है तो इसके लिए हमें गर्म मोजे, गर्म socks की काफ़ी आवश्यकता पड़ती है। तो इस तरीके से हम यहाँ तक इसको दोनों को सील लेंगे। अब यहाँ से हम इसको सिलाई को बीच के अंदर रखेंगे, फिर हम इसके ऊपर पाँव रखेंगे और इसका निशान लगाएंगे इस तरीके से। तो दोस्तों दोनों पीस के ऊपर दोनों पाँव रखते हुए हमें निशान लगाना है इस तरीके से। ये नहीं है कि एक पाँव के ऊपर ही हम एक पीस को दोनों पीस से निशान लगाए, नहीं, दोनों पीस के ऊपर दोनों पाँव रखते हुए हम ऐसे सिला निशान से इसको कवर करेंगे इस तरीके से। देखो जैसे हमारे पाँव की शेप होती है इसी तरीके से हम इसको निशान लगाएंगे दोनों के ऊपर। फिर फ्रेंड्स हम इस तरीके से देखो जैसे मैंने निशान लगाया है वहीं से हमें इसको सिलाई से कवर करना है।
इस तरीके से देखो, जैसे फ्रेंड्स हमने इसको निशान लगाया है उसी तरीके से हम इसको सिलाई कर कर कवर करेंगे। इस तरीके से बहुत ही ध्यान से हमें सिलाई लगानी है, कहीं हमारी सिलाई है वो टेढ़ी मेढ़ी बिल्कुल भी ना हो जाए। अब हम क्या करेंगे, जो बीच के अंदर सिलाई लगाई हुई एक्स्ट्रा जो हमारी ये कतरन है इसको हम कट कर देंगे यहाँ से, ताकि जब हम इसको सीधा करेंगे तो ये अच्छे से इसकी शेप है वो बन जाएगी। तो इस तरीके से हमने ऐसे दोनों को सील लिए हैं। देखो दोनों पाँव को ऐसे हमने पीसेस को सील लिया है। अब हमें क्या करना है, देखो जो ये वाला भाग है यहाँ पे हम पट्टी लेंगे, जो हमने इलास्टिक ऊपर से अलग कट किया था उसके अंदर से ऐसे इस इलास्टिक को रखेंगे। सीधे के ऊपर उल्टा इलास्टिक रखते हुए हम इसके ऊपर सिलाई लगेंगे। अगर फ्रेंड्स आप इसके जगह सीधी पट्टी लगाना चाहते हो तो वो भी आप आसान तरीके से लगा सकते हो, बट यहाँ पे मैं इलास्टिक लगा रही हूँ ताकि जब हम इसको पाँव के अंदर डालेंगे तो इसकी जो finishing है वो बहुत ही अच्छी आएगी और पैर में डालने के बाद में इसकी शेप बहुत ही ज़बरदस्त लगेगी। इस तरीके से मैंने इसके ऊपर इलास्टिक है वो लगा लिया है। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम दूसरे पीसेस के ऊपर रखेंगे और इलास्टिक को ऐसे कवर करेंगे। फिर हम यहाँ से इसको सिलाई से कवर करेंगे। जैसे हमारी एडी की शेप बनी हुई है उसी तरीके से हम इसको थोड़ा सा गोलाई के अंदर लेते हुए हम इसको सिलाई से कवर करेंगे इस तरीके से। और जो फ्रेंड्स एक्स्ट्रा हमारा ये कपड़ा है इसको हम कट कर कर अलग कर लेंगे। यहाँ से देखो इसको सीधा करेंगे तो बहुत ही शानदार हमारा ये डिज़ाइंस बनेगा socks का। अब हम पाँव में डालेंगे, देखो कितना ही अच्छा लग रहा है। इसके अंदर देखो एक तो हमारी ये socks बनकर तैयार हो गई है और हमारा इलास्टिक भी लग गया है। देखो कितना अच्छा तरीका है, हमें दूसरी पट्टी भी नहीं लगानी पड़ेगी। ऊपर इलास्टिक लगा दिया तो ये हमारी बिल्कुल ही फिटिंग रहेगी। इस तरीके से फ्रेंड्स देखो मैंने दोनों पाँव के ये Gram Socks हैं वो बनाकर तैयार कर लिए हैं, कितने ही शानदार लग रहे हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट।